हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे ओप्पो के गेम स्पेस के बारे में। एंड गाइस, ये गेम स्पेस का जो फीचर है आप लोग को बहुत सारे ओप्पो के डिवाइस में जो है देखने को मिलेगा, जो कि लेटेस्ट ही फीचर हम इसको बोल सकते हैं, जो कि गेमर लोग जो गेम खेलता है अपने फ़ोन में उनके लिए काफ़ी अच्छा फीचर यहाँ पे ओप्पो ने प्रोवाइड किया है। एंड हम आप लोग को बताने वाले इस वीडियो में कि किस टाइप से आप लोग इसका यूज़ करते हैं, करेंगे एंड कितने इसके फीचर और क्या क्या इसके फीचर है और क्या क्या इसका काम है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप लोग अपने फ़ोन में गेम स्पेस वाली जो एप्लीकेशन ओपन कर लीजिएगा। इस टाइप की एप्लीकेशन रहती है, सिंपली इस पर क्लिक करके हम लोग इसे ओपन कर लेंगे। और इस एप्लीकेशन को हमें इंस्टॉल करना नहीं पड़ता, ये बाय डिफ़ॉल्ट हमारे ओप्पो के डिवाइस में देखने को मिल जाती है। अगर आप लोग के फ़ोन में यह एप्लीकेशन नहीं है तो आप लोग सबसे पहले अपने फ़ोन में अबाउट सेक्शन चेक करें और अपडेट वगैरह चेक कर लीजिएगा। अपडेट के बाद आप लोग को जो है यह एप्लीकेशन देखने को मिल जाएगी। अब हम बात करते हैं कि ये इसका किस टाइप से काम है और क्या क्या इसका फीचर है। तो यहाँ पे अभी हमारे फ़ोन में जो है नो गेम एडिट, क्योंकि हमारे फ़ोन में अभी कोई गेम नहीं है। अगर आप लोग के फ़ोन में गेम होगा तो यहाँ पे डायरेक्टली आ जाएगा, जैसे पबजी हो गया, कॉल ऑफ ड्यूटी, जो भी आप लोग गेम होगा वो डायरेक्टली यहाँ पे आ जाएगा। एंड सबसे पहले मैं आप लोग को इसके फीचर्स के बारे में बता देता हूँ। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, इसको स्लाइड करेंगे ऐसा तो यहाँ पे बहुत सारे फीचर्स हमें देखने को मिल जाते हैं। जैसे कि फर्स्ट वाला ऑप्शन है स्मार्ट डुअल चैनल का। तो यहाँ पे क्या रहता है कि आप लोग का वाईफाई भी ऑन रहेगा और आप लोग का सिम कार्ड का भी नेटवर्क यहाँ पे ऑन रहेगा, नेट ऑन रहेगा। जिससे क्या हो कि आप लोग को डबल स्पीड यहाँ पे देखने को मिल जाती है और जिससे आप लोग की इंटरनेट स्पीड तो काफ़ी तेज़ हो जाएगी, साथ ही साथ गेम की भी स्पीड यहाँ पे जो है काफ़ी हद तक इंक्रीज़ भी हो जाएगी। और साथ ही साथ यहाँ पे आप लोग को जो नेटवर्क से प्रॉब्लम जो रहेगी नहीं आएगी। और यहाँ पे ब्राइटनेस लॉक का सिस्टम आप लोग को मिल जाता है कि ब्राइटनेस आप लोग एक ही जगह पे सेट करके रख सकते हैं कि भाई इतना ही ब्राइटनेस हमें चाहिए तो उतना आप लोग को देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे थर्ड ऑप्शन है स्मार्ट रेजोल्यूशन का, स्मार्ट रेजोल्यूशन एडजस्टमेंट। इसमें क्या रहता है कि आप लोग का फ़ोन जो है इसमें ऑटोमेटिकली आप लोग का फ़ोन रेजोल्यूशन जो रहेगा एडजस्ट करता रहेगा। और इसमें क्या होगा कि आप लोग के फ़ोन में जो पावर रहेगा ना बहुत ज़्यादा यहाँ पे सेव होगा। तो ये भी काफ़ी अच्छा फीचर यहाँ पे देखने को मिल जाता है। और नीचे मोर फीचर में आप लोग देखेंगे स्मूथनेस ऑप्टिमाइजेशन मिलेगा आप लोग को, गेम स्पेस में नेटवर्क प्रायोरिटी मिलेगी आप लोग को, रेड रिड्यूस नेटवर्क यहाँ पे आप लोग होगा और इजी आंसर यहाँ पे आप लोग को देखने को मिल जाता है। उसके बाद हम स्लाइड करेंगे तो यहाँ पे आप लोग को ब्लॉक नोटिफिकेशन ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करें तो जैसे क्या रहेगा ना गाइस यहाँ पे कि आप लोग को नोटिफिकेशन से रिलेटेड यहाँ पे सेटिंग्स देखने को मिल जाती है। जैसे कि फर्स्ट सेटिंग है इग्नोर कॉल्स। अगर आप लोग गेम खेल रहे हैं अपने फ़ोन में तो आप लोग के फ़ोन में कॉल्स वगैरह नहीं आएगा गेम खेलते टाइम। उसके बाद नोटिफिकेशन डायरेक्टली ब्लॉक हो सकता है यहाँ पे अगर आप लोग इसको ऑन करना चाहे। ब्लॉक कॉल्स एंड बैनर्स यहाँ पे आप लोग इसको ब्लॉक कर सकते हैं। उसके बाद शो कॉल्स एंड बैनर्स, आप लोग इनको सब चीज़ को डिसेबल यहाँ पे कर सकते हैं। मतलब कि आप लोग ओनली गेम में कॉन्सेंट्रेट करना चाहते हैं तो आप लोग जो है इस सेटिंग से कर सकते हैं, जिसमें आप लोग जो है हर चीज़ यहाँ पे ब्लॉक वगैरह कर सकते हैं, जिसमें आप लोग का पूरा फोकस जो रहेगा गेम में ही रहेगा। और यहाँ पे अगर हम बात करें बैलेंस मोड की, तो बैलेंस मोड में क्या रहेगा, यहाँ पे भी आप लोग को काफ़ी अच्छे फीचर दिए जाते हैं। जैसे कि फर्स्ट ऑप्शन है कॉम्पिटिटिव मोड। इसमें क्या रहेगा कि आप लोग का जो है इसमें आप लोग का परफॉर्मेंस जो रहेगा काफ़ी हद तक यहाँ पे इंक्रीज़ होगा, फ्रेम रेट भी आप लोग को यहाँ पे इंप्रेसिव देखने को मिल जाते हैं। बट यहाँ पे एक प्रॉब्लम ये रहेगी कि आप लोग की फ़ोन की जो बैटरी रहेगी ना, पावर रहेगी ना, काफ़ी जल्दी यहाँ पे हाई रूप से यहाँ पे जो है कंज्यूम होते रहेगी। तो ये आप लोग ध्यान दीजिएगा। उसका बैलेंस मोड जो रहता है एक नॉर्मल मोड की तरीके से हम उसको बोल सकते हैं, भाई परफॉर्मेंस भी बैलेंस रहेगी आप लोग की और पावर भी आप लोग का बैलेंस यहाँ पे रह जाएगा। और लो पावर मोड की बात करें तो यहाँ पे आप लोग को lower game image quality for longer gaming duration, इसमें क्या रहेगा कि आप लोग को थोड़ा क्वालिटी में डिफरेंस देखने को मिलेगा, मतलब कि क्वालिटी आप लोग को थोड़ी लो देखने को मिलेगी, बट यहाँ पे आप लोग का जो पावर रहेगा वो काफ़ी यहाँ पे इंक्रीज़ देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे आप लोग बैटरी चेक कर सकते हैं भाई कितना हमारे फ़ोन की बैटरी चलने वाली है। और यहाँ पे आप लोग का वाईफाई का रहेगा या फिर नेटवर्क का रहेगा, जो भी आप लोग यूज़ करेंगे। एंड जैसे ये तो फीचर की बात हो गई गाइस, अब मैं आप लोग को बता देता हूँ कि आप लोग किस टाइप से इसमें गेम ऐड करेंगे। जैसे यहाँ पे जो है डाउनलोड वाले ऑप्शन है, यहाँ पे मैं क्लिक करके आप लोग को दिखा देता हूँ। जैसे आप लोग इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप लोग का ऐप स्टोर ओपन हो जाएगा। और अगर आप लोग के फ़ोन में गेम नहीं है तो यह ओपन होगा। बाकी आप लोग को ऊपर जो है सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आप लोग को जो है मैनेज माई गेम्स पे क्लिक करें और एड मोर गेम्स पे क्लिक कर दीजिए आप लोग यहाँ पे। और आप लोग के फ़ोन में जितनी भी एप्लीकेशन रहती है यहाँ पे वो सारी की सारी आ जाती है। अब यहाँ पे जैसे फॉर एग्जांपल मान के चलिए एक मैं कोई भी एप्लीकेशन को ऐड करता है यहाँ पे, जैसे पिक्सल लैब हो गया, ओके फ्रेंड, यहाँ पे मैं इसको ऐड करता हूँ। अब ऐड करता हूँ मैं इसको यहाँ पे, उसके बाद जो है ये एप्लीकेशन आ जाती है यहाँ पे, यहाँ पे एप्लीकेशन आ जाती है। अब मैं डायरेक्टली इसको यहाँ से ओपन करूँगा। अब जैसे मैं इसको ओपन करूँगा इस यहाँ पे जो है यह एप्लीकेशन रन कर रही गेमिंग गेम स्पेस में, मतलब कि डायरेक्टली ओपन नहीं हो रही, ये डायरेक्ट ओपन हो रही है गेम स्पेस से। हम इसको डायरेक्ट अगर गेम स्पेस से ओपन करेंगे तो जो चीज़ हमने यहाँ पे आप लोग को फीचर बताया है वो सारा यहाँ पे जो है काम होता रहेगा। और इस एप्लीकेशन को आप लोग यहाँ से डायरेक्टली रिमूव भी कर सकते, remove from the game space यहाँ से आप लोग रिमूव कर सकते, या फिर अलग से और एप्लीकेशन भी, एप्लीकेशन नहीं आप लोग गेम वगैरह भी ऐड कर सकते। और डायरेक्ट यहाँ से आप लोग जो है कोई भी गेम को डाउनलोड कर सकते। और यहाँ पे आप लोग अगर सेटिंग में क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो है आप लोग एक ऑप्शन और मिलता है hide game icons on home screen. आप लोग जो है गेम के आइकॉन्स जो रहते हैं होम स्क्रीन से आप लोग हटा भी सकते हैं, हाइड भी कर सकते हैं। और गेम असिस्टेंस वाला ऑप्शन जो रहता है आप लोग यहाँ से जो है इसको भी इनेबल कर सकते हैं। और यहाँ पे जो है game installed in the phone add manually कर सकते हैं आप लोग, यहाँ से आप लोग डायरेक्टली मैनुअली ऐड कर सकते हैं या फिर ऑटोमेटिकली आप लोग यहाँ पे ऐड कर सकते हैं।
तो गाइस कुछ इस टाइप के फीचर यहाँ पे आप लोग को गेम स्पेस में देखने को मिल जाता है। उम्मीद करता हूँ आप लोग को वीडियो पसंद आएगी। Jai Mata Di.